आज बनाएंगे एकदम खस्ता और कुरकुरी Besan ki papri जो शाम की चाय का मज़ा दुगना कर देती है और आप सफ़र में इसे ले जाना चाहें तो बना के ले जा सकते हैं, ये महीनों ख़राब नहीं होती है। बच्चों की छोटी मोटी भूख में भी आप उन्हें ये दे सकते हैं। बहुत ही खस्ता, क्रिस्पी और एकदम परफेक्ट पापड़ी बनके तैयार होती है अगर छोटी छोटी बातों का हम ध्यान रखें तो। तो रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ एक परात ले ली है मैंने, उसमें डाल रही हूँ मैं तीन कप बेसन। ये बारीक वाला बेसन लिया है। हमेशा पपड़ी बनाने के लिए बारीक वाला बेसन ही यूज़ करें। बारीक बेसन से बेसन में अच्छा लोच आता है और पपड़ियाँ बेलने में दिक्कत नहीं आती है। अब डालते हैं इसमें कुछ मसाले। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच नमक और एक चम्मच ही लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ और साथ में डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर अच्छे सा कलर देने के लिए और आधा चम्मच साबुत जीरा डाला है मैंने। आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा काली मिर्च का पाउडर यानी थोड़ी मोटी कुटी हुई है और आधा चम्मच ही मैंने इसमें अजवाइन डाल रही हूँ, थोड़ा हाथों के बीच में इस तरह से क्रश करके अच्छी खुशबू आएगी इससे। और डेढ़ चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स से थोड़ा तीखा हो जाता है, अच्छा लगता है चटपटा सा। और चौथाई चम्मच से थोड़ा ज़्यादा मैं इसमें हींग डाल रही हूँ। अब लेंगे तेल, तो चौथाई कप मैंने तेल लिया है, रिफाइंड ऑयल लिया है यहाँ पे मैंने। और अभी थोड़ा उसका भी आधा यानी वन एट्थ पोर्शन मैं इसमें डाल रही हूँ, बाद में बाकी का यूज़ करेंगे, लेकिन ध्यान रहे आप मोयन में ज़्यादा ना डालें, बाकी बाद में यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करना है मैं आपको बाद में बताऊंगी, वीडियो पूरा देखिएगा। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको और अब थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर के इसे गूंदना है। तो ध्यान रखिएगा बेसन जो है वो ज़्यादा पानी सोख नहीं करता है, यानी जब भी हम बेसन की पपड़ी या गट्टे कुछ भी बनाते हैं तो उसमें कम पानी लगता है, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालिएगा और इसका एक सख्त आटा हमको गूँथ के तैयार करना है। आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल सख्त आटा गूँथ के तैयार किया है, ये देख सकते हैं। तो इसी तरह का आटा आपको गूँथ के तैयार करना है और बस इसे इकट्ठा करके रख देंगे हम ढक के। थोड़ा सा इसे रेस्ट मिल जाएगा तो ये और भी अच्छा हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए मैंने इकट्ठा कर लिया है और बाकी का काम हम बाद में करेंगे। ये पापड़ियाँ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं और रेसिपी भी बहुत आसान है, आप जब मन करे इन्हें बना सकते हैं किसी भी मौसम में। अब देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, आटा और भी सख्त हो गया है क्योंकि बेसन थोड़ा फूल गया है। तो अब इसे हमें करना है काम कि इसे अच्छे से मसलना है ताकि जो ये बेसन है ना इसमें अच्छा सा लोच आ जाए और हमें पापड़ियाँ बेलने में दिक्कत नहीं आए। तो जो चौथाई कप का आधा हमने ले लिया था तेल, बाकी बचा है उसको थोड़ा-थोड़ा इस तरह से डालते जाना है और इसको मसलते जाना है इस तरह से।
यहाँ पे आप किसी मूसल, जो कि अमामदस्ते का मूसल होता है, उससे या पत्थर से आप उसे कूट कूट करके तेल डालते जाएं और कूटते जाएं तो बहुत ही अच्छा हो जाता है ये आटा। लेकिन मैं अभी इस वक्त इसी तरह से कर रही हूँ। इस तरह से बस मसलते जाएंगे, हाथों में थोड़ा सा दर्द हो जाएगा, लेकिन इस तरह से करना है तभी हम पापड़ियाँ बेल पाएंगे, वरना जब भी हम बेलेंगे ना वो फट जाएगी। तो देखिए मैंने इसको करीब दस मिनट तक इस तरह से किया है और सारा एक चौथाई का जो बाकी बचा हुआ तेल था सारा मैंने इसमें डाल दिया है। और अब देख सकते हैं आप कितना सही हो गया है, कितना अच्छा हो गया है। तो अच्छा सा लोच आ गया है इसमें। तो इस स्टेप को आप ज़रूर फॉलो करें, बिल्कुल भी ना मिस करें, तभी आपकी पपड़ियाँ बहुत ही अच्छी बनेगी, एकदम परफेक्ट पतली पतली बन के तैयार होंगी और पापड़ियाँ बेलने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए अब मैंने इसको इस तरह से लंबा कर लिया है जल्दी जल्दी करने के लिए, और चाकू से इस तरह से थोड़े थोड़े छोटे छोटे इसकी लोइयाँ काट लेंगे ताकि फटाफट काम हो जाए और बनाते जाएंगे और बेलते जाएंगे। एक ही साइज़ की कटेंगी इस तरह से, तो बार बार तोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इनकी लोइयाँ बना लेंगे इस तरह से गोल गोल और बेलते जाएंगे। तो जो बाकी का बचा हुआ आटा है उसे हम ढक करके रख देंगे ताकि वो सूखे नहीं। तो इस बर्तन में एक वापस से इसको ढक के रख देते हैं और बाकी बची है उनको बेलना शुरू कर देते हैं। तो पहले थोड़ा सा तेल लगा लें इस पर। मैं प्लेटफॉर्म पे ही बेल रही हूँ, मुझे ज़्यादा इजी लगता है। आप चकला या कुछ भी ले सकते हैं बेलने के लिए। और एकदम पतली बेलनी है तो थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का हाथ चलाते हुए इसे बेलना है आपको। ये देखिए मैंने तो चिली फ्लेक्स डाली हैं इसमें, तो थोड़ा ज़्यादा पतली नहीं हो पा रही है, वो मोटी मोटी रह रही है, वरना इससे भी पतली ये पापड़ियाँ आप बेल सकते हैं। तो इसी तरह से देखिए दूसरी बेल के बताती हूँ मैं आपको। तेल लगा के आपको इसको बेलना है क्योंकि ये चिपकती है नीचे, तो बेलन पे भी थोड़ा तेल लगा लें और नीचे चकले पर भी थोड़ा सा तेल लगा लें। ये देखिए कितनी फटाफट बन रही है, एक बिल्कुल भी नहीं फट रही है। आप देख सकते हैं जो हमने उसको कूट कूट के तैयार किया था मसल मसल के, उससे ही बिल्कुल भी नहीं फट रही है। चाहे आप कितनी भी पतली बेलें, जैसे पापड़ बनाते हैं सेम वही प्रोसेस है। और अब देखिए मैंने सारी बेल के तैयार कर ली हैं, एकदम पतली बनी है, देख सकते हैं आप कितनी सुंदर लग रही हैं, सारे मसाले इसमें नज़र आ रहे हैं। अब इनको फ्राई कर लेते हैं। तो medium low to medium flame पे आपको इसको तलना है। एक बार तेल गर्म हो जाए तो लो टू मीडियम कर दें फ्लेम को और इन्हें तल लें। तो एक बार में ज़्यादा ना डालें, पाँच से छः डालें आपकी कढ़ाई के अकॉर्डिंग, लेकिन ज़्यादा नहीं डालनी है एक बार में। और डालने के बाद जब ये ऊपर आ जाएँ तो इन्हें पलट दें, ज़्यादा देर तक नहीं तलें क्योंकि ये पतली होती है, जल्दी फ्राई हो जाती हैं और जल्दी से लाल हो जाती हैं। तो मैंने इनको पलट दिया है जैसे ही ऊपर आई हैं ये। और हल्का सा बस लाल कलर लाना है, आ, हल्का सा ही लाना है, ज़्यादा डार्क कर देंगे तो कड़वी हो जाएंगी, इसलिए हल्का सा लाल कलर आते ही इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। बहुत ही क्रिस्प हो जाती हैं, जब हम निकालेंगे तो नरम रहती हैं, लेकिन जब ठंडी हो जाती हैं तो एकदम क्रिस्प हो जाती हैं। तो इस तरह से देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है, इन्हें निकाल लेते हैं। और ये देखिए तो दूसरा बैच भी इसी तरह से तैयार कर लेते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे तेल ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए तो ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। तो छोटी-छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपकी पपड़ियाँ भी बहुत ही परफेक्ट एकदम खस्ता करारी बनके तैयार होंगी। तो ये पपड़ियाँ खाने में बहुत टेस्ट लगती हैं। सफ़र में ले जाना हो आपको तो बना के रख लें और इन्हें ले जाएं। ये महीनों ख़राब नहीं होती हैं, आप इन्हें दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं। और देखिए आप कितनी क्रिस्प हो गई हैं ठंडी होने पर, बहुत ही खस्ता करारी और देखिए एकदम चूर-चूर हो रही हैं। तो खस्ता बनेंगी, करारी बनेंगी और बहुत ही मज़ेदार लगती हैं। चाय के साथ आप इसे एंजॉय करिए या फिर छोटी-मोटी भूख हो तो भी आप इसे खा सकते हैं। एकदम तैयार बनी हुई रहती हैं तो कुछ बनाने का झंझट भी नहीं रहता है कि कुछ बनाना है, या आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो फिर मिलूँगी मैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।